लखनू में जुमातुल विदा एद उल्फित्र वार राम नवमी को लेकर दरगाह शाहमीना में पीस कमेटी की बैठक का आयोजन किया गया बैठक का आयोजन मकदूम शाहमीना फाउंडेशन के नायब सदर सयद अतीक एहमद उर्फ रूवी बाबा की सदारत में किया गया बैठक में ADCP पक्षिम डॉक्टर दुरगेश कुमार ने कहा कि जुमातुल विदा वा ईद का पर्व सभी लोग आपसी सद्भाव के साथ मिल जुर कर मनाएं इस बात का खयाल रखें कि किसी भी नई परंपरा की शुरूआत ना होने पाए उन्होंने कहा कि आपकी सुरक्षा के पुलिस प्रशासन पूरी तरह तत पर रहेगे एसीपी चौक में भी कहा कि लखनव अदब का शहर है यहां की गंगा जमनी तहजीब पूरी दुनिया में मशूर है इसलिए त्योहार में कोई भी ऐसा काम ना करें जिससे कानून व्यवस्था खराब होने का अंदेशा हो लोग हज्जारों लोग नमास पड़ते हैं अल्विदा की नमाद कई रोजे रखने के बाद आती है लोगों में बहुत एकसाइटमेंट रहता है इसके बाद रनलान के तीस रोजे के बाद पीद आती है उसके बहुत खुशी उल्लास बहुत से चीजों का समावेश रहता ह हमें बस इस बात का ध्यान रखना है कि हमारी खुशी हमारे उल्लास हमारे उत्सों से दूसरों को परिसानी ना नमाज के लिए हम लोग कतार से बैठते हैं, लाइन से बैठते हैं, नमाज होती है, उसमें इस बात का ध्यान रखें, कि उसकी वज़े से कहीं लोग सड़कों पर ना एकटा हो जाएं, सड़क पर जाम ना हो जाएं, आपकी ये दरगाह, हमारी दरगाह यहां पर बिल्कुल क पर जाएं, जरासा भी रूट अगर जाम होता है, तो तुरण धी धिकते खड़ी हो जाती है